हलो दोस्तो आज हम आपको बताएंगे मोहनी वशीकर्ण मंतर किसी को भी करें असानी से अपने वश में जी हाँ दोस्तो आज हम ऐसे आपको मोहनी वशीकर्ण मंतर के बारे में बताएंगे जिससे आप किसी भी इंसान को, अपने दोस्त को, अपने दुश्मन को, पती या पतनी, गर्ल फ्रेंड या बॉय फ्रेंड, किसी भी लड़के या लड़की को आप अपने वश में बहुत ही असानी से कर सकते हैं दोस्तो आज हम आपको मोहनी वशिकन मंत्र के बारे में बताएंगे जिसका प्रयोक करके आप किसी से भी मंच चाह काम करवा सकते हैं दोस्तो इसके लिए आपको हमारी वीडियो को लाश तक देखना होगा आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल टोटके मंत्रा में दोस्तो मोहनी वशिकन मंत्र के बारे में जो भी हम आपको जानकारी देंगे उससे आप किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं मोहनी वश्रीकन मंत्रों के द्वारा आप असानी से किसी को भी मोहित कर सकते हैं या किसी भी व्यक्ति के ऊपर अपना अच्छा प्रभाव डाल सकते हैं जिससे कोई भी व्यक्ति आपसे असानी से मोहित हो जाता है इस मंतर की शाहिदा से आप अपने खोई हुए प्यार को भी वापिस पा सकते हैं या मन चाहा जीवन साथ ही पा सकते हैं या परिवारिक समाजिक स्थित्यों को अपने अनुकुल बना सकते हैं दोस्तों मोहनी मंतर बेहत प्रभावशाली माने जाते हैं दोस्तों हमारे विशो परसीत जोतिश और वश्यकन विशेशग्या अपनी जोतिश विद्या के सहाथा से यह बताना चाहते हैं कि मोहनी वश्यकन मंतर बहुत ही प्रभावशाली और पावरफूल होते हैं इससे आप जिस भी इंसान को चाहते हो अपने दोस्त को दुश्मन को किसी भी पूरुष को इस्तरी को या अपने खोए प्यार को किसी को भी अपने वश्मे कर सकते हैं दोस्तो किसी को भी असानी से अपने वश में करना, अपनी बात मनवाना, अपने खोई हुए प्यार को वापिस पाना, अपने पसंद के पूरुश और इस्तरी को अपने जीवन साथ ही बनाना, अपने पती या पतनी को वश में करना, प्रेम विवहा समस्या का समधान करना, व कोई भी निवारन करने के लिए उपाय या मंत्र नहीं मिलता लेकिन दोस्तों आज हम अपने इस वीडियो से आपको वशिकन मोहनी मंत्र के बारे में बताएंगे जिससे आप अपने जीवन की किसी भी परेशानी को जल से जल खदम कर सकते हैं दोस्तों अगर आपके जाना होगा और वहाँ जाकर आपको एक आसन पर बैठकर ओम वर्जकन शिवे रूद रूद भवे ममाई इस मंत्र का 108 बार चाप करना होगा लेकिन दोस्तों इस मंत्र का 108 बार चाप करने से करते टाइम आपको यह प्रार्थ ना करनी होगी कि विवहा में जो भी कोई आदी में अगर कोई अरचन आ रही हो तो उसको जल से जल खतम किया जा सकता है दोस्तों अगर आपके व्यापार में आपके कारोबार में या आपके बिजनस में किसी में भी किसी भी परकार से कोई भी परिशानी आ रही हो आपके बिजनस में किसी भी तरह से अरचन आ रही हैं जिसका प्रयोग करके आप अपने वेपार को लेकर अपने बिजनस को लेकर सभी परेशानियों को खतम कर सकते हैं दोस्तों मंतर इस प्रकार है ओम्नमोकट विकरत गोर रुपीनी इस मंतर का जाप आपको एक 108 बार करना होगा लेकिन दोस्तों याद रहे ये मंतर आपको सुबह नहा दोकर एक आसन पर बैठकर जहां भी आप पूजा करते हों उस थान पर बैठकर आपको सफ्टिक की माला लेकर इस मंतर का एक 108 बार जाप करना होगा और अपने दोस्तों महुनी मंतर ये बहुत ही अचुक और सरल उपाए है इस मंतर के उपाए से आप अपने पर जिंदगी में या जीवन में आने वाली सभी परिशानियों को खतम कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं आपके घर परिवारे में शुक्षानती बनी रहे तो उसके लिए आप एक मंतर का जाप कर सकते हैं मंतर इस परकार है महुनी अमुक मोहे मोहे स्वाहा इस मंतर का आपको जाप करना होगा दोस्तों इस मंतर का जाप आपको 108 बार वेज दिन तक करना होगा और जैसे ही आपका इस मंत्र का जाप करेंगे आप अपने परिवार के लिए शुक्षान्ती की काम ना करें दोस्तो अगर आप ऐसा कर लेते हैं आपके परिवार पर या कोई भी परेशानी हो सभी जल से जल खतम हो जाएंगी दोस्तो मोहनी वशीकर्ण मंत्र के बारे में जादा जानकारी पाना चाहते हैं तो आप हमारे दिये नंबर पर समपरक कर सकते हैं या फिर आप हमें कॉमेंट करके भी जान सकते हैं दोस्तो अगर आपके जीवन में कोई भी परिशानियों आप हमें कॉमेंट जरूर करें तब हम आपकी सब्भी परिशानियों को जल से जल खतम कर पाएंगे दोस्तो हमारी वीडियो अच्छी लगूं लाइक और शेयर जिरूर करें हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूले बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके धन्यवाद